हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आप देख रहे हैं एनसीईआरटी क्लास सिक्स का। तो चलिए हम लोग आज इसमें पढ़ेंगे चैप्टर 4, जो कि स्थानीय सरकार और प्रशासन, इसको हम लोग पंचायती राज बोलते हैं। ये संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद 40 में आता है। तो अभी तो उस पर चर्चा नहीं, अभी अब स्थानीय प्रशासन पर बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर चैप्टर 4 है पंचायती राज। तो लोग जब अपना प्रतिनिधि चुन लेते हैं तो उसके बाद क्या होता है? ग्रामीण क्षेत्रों में चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा निर्णय कैसे लिए जाते हैं? यहाँ हम ग्राम सभा को देखेंगे जिसमें लोग प्रत्यक्ष रूप से यानी डायरेक्ट भाग लेते हैं और अपने प्रतिनिधियों से जवाब मांगते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर हो रहा है, इधर प्रतिनिधि बैठे हैं और इधर लोग बैठे हैं, महिलाओं को दर्शाया गया है और पुरुषों को भी। तो लोग यहाँ जनता बैठी है। देखिए इसको शुरू करने से पहले यहाँ पे कुछ लिखा है, इसको पढ़ते हैं। ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। हो सकता है कि उसमें सिर्फ एक गांव हो या एक से ज़्यादा। जैसा कि इस उदाहरण में दिया गया है, कई राज्यों में हर गांव की तर, ग्राम सभा की बैठक अलग होती है। कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज़्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और जिसका नाम गांव की मतदाता सूची में हो, वह ग्राम सभा का सदस्य होता है। अब देखिए यहाँ पर इसको शुरू करते हैं हम लोग। आज का दिन बड़ा खास है, सभी लोग जल्दी जल्दी ग्राम सभा के लिए जा रहे हैं। क्या आपको पता है क्यों? क्योंकि पंचायत के चुनाव के बाद आज पहली बार ग्राम सभा की बैठक हो रही है। हरदास गांव के लोग यह जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं कि नई पंचायत ने उनके लिए क्या योजना बनाई है। ग्राम सभा ग्राम सभा की बैठक शुरुआत में सरपंच और पंच ने सड़क की मरम्मत पर होने वाले खर्च का ब्यौरा कहाँ ब्यौरा दिया। यह सड़क गांव को मुख्य सड़क से जोड़ती है। इसके बाद पानी की कमी पर चर्चा होने लगी। गांव में रहने वाली तीजिया ने बोलना शुरू किया, हरदास गांव में पानी की कमी की समस्या बहुत बढ़ गई है। हैंड पंपों का पानी ज़मीन में बहुत नीचे चला गया है। मुश्किल से हैंडपंप में थोड़ा बहुत पानी आता है। औरतों को तीन किलोमीटर दूर सुर सुरु नदी से पानी लेने जाना पड़ता है। एक सदस्य ने सुझाव दिया कि सुरु नदी का पानी पाइप से ला लाकर गांव में एक बड़ी टैंक टंकी में भर लेते हैं, उससे पानी की आपूर्ति हो जाएगी। लेकिन दूसरों को लगा कि यह बहुत महंगा पड़ सकता है। तो उन्होंने कहा कि इस साल के लिए हैंडपंप और गहरे कर कर लेते हैं और गहरे कर लेते हैं और कुओं को साफ कर लेते हैं। तीजिया ने कहा, इतने से तो काम नहीं चलेगा, हमें कुछ पक्की व्यवस्था करनी पड़ेगी, क्योंकि हर साल पानी का स्तर नीचे ही गिरता जा रहा है। जितना पानी ज़मीन में रिस के जाता है, हम उससे ज़्यादा उपयोग करते हैं। ग्राम सभा के एक दूसरे सदस्य अनवर ने तब सबको बताया कि उसने महाराष्ट्र के एक गांव में पानी के संरक्षण के एक नए तरीके देखे हैं। वह उस गांव में अपने भाई से मिलने गया था। उसको जल संवर्धन विकास कार्यक्रम यानी वाटर सेट कहते हैं। उसने सुना था कि सरकार ने इसके लिए पैसा भी दिया था। उसके भाई के गाँव में लोगों ने पेड़ लगाए थे, नालों पर चेक डैम यानी छोटे छोटे बाँध बनाए थे एवं टंकियाँ बनाई थी। सबको अनवर का यह विचार बड़ा अच्छा लगा और सबने ग्राम पंचायत को इसके बारे में पता करने के लिए कहा। ग्राम सभा में चर्चा के लिए अगला मुद्दा था गरीबी रेखा के नीचे आने वाले लोगों की सूची पर स्वीकृति लेना। जैसे ही सूची में दर्ज नाम पढ़ने शुरू किए गए, लोगों के बीच खुसर पुसर होने लगी। नटवर ने, देखिए ऐसे खुसर पुसर होने लगे। नटवर ने हाल ही में, यहाँ पे है, नटवर ने हाल ही में तो एक रंगीन टेलीविज़न खरीदा है और उसके बेटे ने एक नई मोटरसाइकिल भी भेजी है। वह गरीबी रेखा के नीचे कैसे हो सकता है? सूरजमल ने अपने पास बैठे आदमी से धीरे से कहा। सरोज ने सुखी बाई से कहा, बिरजू का नाम इस सूची में कैसे आ गया? उसके पास तो इतनी ज़मीन है। इस सूची में तो सिर्फ गरीब लोग होने चाहिए। ओम प्रकाश एक मजदूर है, उसके पास बिल्कुल ज़मीन नहीं है, वह मुश्किल से अपना गुजारा चला पाता है, पर उसका नाम इस सूची में नहीं है। सुखी बाई ने कहा, तुम्हें तो पता ही है कि नटवर और बिरजू अमीर चंद के दो दोस्त हैं। अब अमीर चंद को कौन कुछ बोल सकता है। अमीर चंद पहले गाँव का जमींदार था और अब भी बहुत सारी ज़मीन का मालिक है, लेकिन हमें ओम प्रकाश का नाम तो सूची में डलवाना ही चाहिए। सरपंच ने देखा कि लोगों के बीच में खुसर फुसर हो रही थी। उन्होंने पूछा कि अगर किसी को कुछ कहना हो तो कहे। सरोज ने सूरजमल को उकसाने की कोशिश की कि वह नटवर और बिरजू के बारे में पूछे, लेकिन सूरजमल चुपचाप बैठा रहा। अमीर चंद ग्राम सभा में बैठा सब पर निगाह रखे हुए थे। सरोज ने उठकर कहा कि ओम प्रकाश का नाम सूची में होना चाहिए। दूसरे लोगों ने भी माना माना कि ओम प्रकाश का नाम परिवार बहुत गरीब है। सरपंच ने पूछा कि उसका नाम सूची में क्यों नहीं था। जिस व्यक्ति ने गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों का सर्वेक्षण किया था, उसने बताया, ओ मैं ओम प्रकाश के घर कई बार गया, पर हर बार वहाँ ताला लगा हुआ था। वह शायद कहीं काम ढूँढने के लिए गया हुआ था। सरपंच ने कहा कि ओम प्रकाश की पारिवारिक आय देखी जाएगी और अगर वह सरकार द्वारा तय की गई राशि से कम है तो उसका नाम भी सूची में किया जाएगा। ग्राम पंचायत, देखिए ऐसे गाँव में बात होती है। तो अब देखते हैं ग्राम पंचायत कैसे बात होती है। ग्राम पंचायत की नियमित रूप से बैठक होती है। उसका मुख्य काम उसके क्षेत्र में आने वाले गाँवों में विकास कार्यक्रम लागू करवाना होता है। जैसा कि आपने देखा, ग्राम सभा ही पंचायत के काम को स्वीकृति कर देती है, तभी पंचायत अपना काम कर पाती है। देखिए ऐसे महिलाएँ वोट दिया जाता है, उनको शपथ दिलवाया जाता है। यहाँ देखिए कि महाराष्ट्र के दो पंच जिन्हें 2005 में अपनी पंचायत में उल्लेखनीय काम करने के लिए निर्मल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखिए ये पुरस्कार दिया गया उनको, निर्मल पुरस्कार।
अब यहाँ पर आगे है, पंचायत के सदस्यों ने पहले एक कुआँ साफ करने और दो हैंडपंपों को गहरा करने के लिए विकल्प पर सोच विचार किया ताकि गाँव को पानी के बिना न रहना पड़े। सरपंच ने सुझाव दिया कि चूँकि पंचायत के पास हैंडपंप के देख रेख के मदद में कुछ पैसा है, सो उन्हीं पैसों को इस काम में लगाया जा सकता है। इस पर सभी सदस्य मान गए और सचिव ने इनके उनके निर्णय को रजिस्टर में दर्ज कर लिया। अब यहाँ पर आगे देखते हैं पंचायत के तीन स्तर। हरदास गांव की ग्राम सभा और पंचायत के बारे में पढ़ने के बाद आपको समझ में आ ही गया होगा कि पंचायत राज पंचायती राज व्यवस्था एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत लोकतांत्रिक सरकार का पहला स्तर है। ग्राम पंचायत ग्राम सभा के सभी सॉरी पति जवाबदेह होती है, क्योंकि ग्राम सभा के लोग ही उनको उसको चुनते हैं। पंचायती राज व्यवस्था में लोगों की भागीदारी दो और स्तरों पर होती है। ग्राम पंचायत के बाद दूसरा स्तर विकास खंड का होता है, इसे जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहते हैं। एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायतें होती हैं। पंचायत समिति के ऊपर जिला पंचायत या जिला परिषद होती है। यह तीसरा स्तर होता है जिला परिषद। एक जिले के स्तर पर विकास की योजनाएँ बना बनाती है। पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायतों में आवंटित राशि के वितरण की व्यवस्था करती है। संविधान में दिए हुए निर्देशों के आधार पर देश के हर राज्य ने पंचायत से जुड़े कानून बनाए हैं। इसीलिए पंचायत संबंधी कानून हर राज्य में कुछ अलग अलग हो सकते हैं। इसके पीछे मुख्य विचार यही है कि अपने गाँव की व्यवस्था में लोगों की भागीदारी बढ़े और उन्हें अपनी आवाज़ उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौके मिलें। तो देखिए, ऐसे ही गाँव के जो पंचायतें होती हैं, पंचायती राज व्यवस्था होती है, तो गाँव में ऐसे ही मिला जुला कर सबको सबकी बातें कही जाती है, सुनी जाती है। लेकिन ऐसे राज्य स्तर पर और केंद्र स्तर पर नहीं होता है, लेकिन गाँव के स्तर पर हो जाता है, क्योंकि गाँव के स्तर पर ज़्यादा लोग नहीं हो पाते हैं तो अपनी राय तुरंत रख लेते हैं। तो इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, चैप्टर फाइव होगा। और अगर हाँ, आप लोग अगर यह अभ्यास प्रश्न करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि पहला है, हरदास गांव के लोग किन समस्याओं का सामना कर रहे थे, उन्होंने अपनी समस्याएं सुलझाने के लिए क्या किया। जैसे कि पानी की समस्या था, सुलझाने के लिए लोग आपस में बात करना शुरू किए, कुछ राय मशवरा निकालें। ऐसे ही जैसा क्वेश्चन है, अगर आप लोग करना चाहें तो वीडियो रोकिए और इसको पढ़िए, और अगर इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो कर लीजिए। चलिए हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अगर आप लोग को हमारा चैनल पसंद आ रहा हो तो इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर फाइव के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।